हाय एवरीवन, दोस्तों आपके सामने राज्यसभा टीवी का यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो है जिसमें दिग्विजय सिंह ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बारे में कुछ बता रहे हैं। अब ये क्या डिस्कस हो रही है और ये क्या है थोड़ा समझते हैं। देखो, पार्लियामेंट में एक बिल लाया गया जिसका नाम है, आपके सामने है, the examination prevention of unfair means bill दो हज़ार चौबीस। तो अभी हाल ही में जो पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है उसमें एक बिल लाया गया है जो एग्जाम में अनफेयर मीन्स की जो प्रैक्टिस होती है या फिर सीधी भाषा में जो करप्शन होता है तो उसको रोकने के लिए लाया गया है। अभी बिल तो पूरा पढ़ना पड़ेगा ये किस बारे में है, बट ये दिग्विजय सिंह जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं ऑनलाइन एग्जाम के बारे में, ऑनलाइन एग्जामिनेशन के बारे में बात कर रहे हैं। इन इनके हिसाब से ONLINE EXAMINATION BAN करना चाहिए। देखो, ऑनलाइन जो एग्जाम होते हैं ना, तो हमारे पास में इतने सारा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि एक ही दिन में एक ही टाइम में सारे ऑनलाइन एग्जाम हो जाए। तो यहाँ पर क्या होता है कि ऑनलाइन एग्जाम पंद्रह दिन चलते हैं अलग अलग शिफ्ट में, तो उसके लिए अलग अलग क्वेश्चन पेपर बनाने होते हैं अलग अलग। अब ये बिल्कुल नहीं हो सकता कि सारे सारे के सारे क्वेश्चन एक ही लेवल के हो, तो कुछ क्वेश्चन पेपर बहुत ईजी आ जाते हैं और कुछ बहुत हार्ड आते हैं। अब इसको बैलेंस करने के लिए एक नया नियम लाया गया था जिसको बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन में होता है क्या है आपको सबको पता है, जो इजी पेपर गया उस उन बच्चों के लिए मार्क्स काट दिए जाते हैं और जिसका हार्ड गया उसको मार्क्स दिए जाते हैं। बट अब ये पूरी तरह कंपनी के हाथ में है। अब जब नॉर्मलाइजेशन स्कीम का फायदा उठा के यहाँ पे करप्शन बहुत बुरी तरह होने लगा है, ऐसा इनका कहना है, और हो भी रहा होगा क्योंकि आप इसको कुछ इसकी आप इस पे ऑब्जेक्शन में नहीं ले सकते, तो करप्शन ऑब्वियसली हो रहा होगा। बट जितने भी ऑनलाइन एग्जाम्स लेने वाली कंपनियां हैं, है ना, तो वैसे भी नॉर्मलाइजेशन की एक वजह है और उसके अलावा बहुत सारी वजह है। देखो, ये जो एग्जाम लेने वाली जो कंपनियां हैं ना, तो पहले तो इनका स्टैंडर्ड बहुत बेकार होता है। स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ऐसा बेकार होता है कि ये जो सिलेबस प्रिस्क्राइब करते हैं, सिलेबस उसके हिसाब से एग्जाम नहीं होते। आपको सबको अनुभव होगा कि सिलेबस होता कुछ है और एग्जाम में पूछा कुछ जाता है, कुछ भी पूछते हैं बेतुका। इनके पास एक क्वेश्चन बैंक होता है। अब क्वेश्चन बैंक ये सारे एग्जाम में वही क्वेश्चन बैंक चिपकाते हैं, अलग अलग क्वेश्चन पेपर, अलग अलग क्वेश्चन बैंक, अलग अलग क्वेश्चन पेपर बनाने के लिए यूज करते हैं। एक ही क्वेश्चन बैंक से सारे क्वेश्चन पेपर बनते हैं। तो एग्जाम किसके भी हो, अलग अलग सेक्शन के, अलग अलग डिपार्टमेंट के एग्जाम होते हैं हमारे तरफ। तो वो अब यहाँ पर वो वही क्वेश्चन चिपकाएंगे जो क्वेश्चन बैंक में है। तो इसमें करप्शन होने के लिए बहुत चांसेस है और कोई स्टैंडर्ड नहीं है इसका। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। थोड़ी दिन पहले या पिछले साल एक TAIT एग्जाम हुई थी। TAIT एग्जाम में बच्चों ने एक साल भर फुल स्टडी करके गई थी सिलेबस के अकॉर्डिंग, बट एग्जाम में पूछा कुछ और ही है। और साथ साथ पूछने के साथ साथ एग्जाम में पूछने के साथ साथ जो टाइमिंग मिलना चाहिए था एग्जाम को सॉल्व करने के लिए वो बहुत कम था, और MATH और रीजनिंग के इतने क्वेश्चन डाल दिए थे, MATH और रीजनिंग बहुत सारे क्वेश्चन डाले थे उसमें, और उसके लिए टाइम बहुत कम था। और दूसरी बात I B P S की एक बात बताता हूँ, I B P S की I B P S में ना रैंडम क्वेश्चन होते हैं मिक्स, तो बच्चों को प्लानिंग भी नहीं करना आती कि कौन सा आसान है या कौन सा मुश्किल है या किसे छोड़ना है या किसे अटेम्प्ट करना है, तो वो भी बहुत दिक्कत होती है। और सबसे मेन प्रॉब्लम है इसका स्टैंडर्ड कुछ नहीं है, और नॉर्मलाइजेशन उसमें और एक बहुत वजह है कि कंपनी के हाथ में बहुत सारा डिस्क्रिप्शन चल जाता, तो वहां पर करप्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर ये दिग्विजय सिंह ना यही बात कर रहे हैं कि जो नॉर्मलाइजेशन है ये बहुत बड़ी करप्शन की एक वजह बन गई है, और इन्होंने ऑनलाइन एग्जाम पे ही बैन करने की बात की है। उसके साथ साथ उन्होंने ये बिल में बहुत सारे सुझाव दिए हैं और उन्होंने ये बिल का मतलब उसको स्वागत किया है कि ये बिल आना चाहिए, ऐसा उनका मत है। मतलब ये कहने के ये हो सकता है कि ONLINE EXAM BAN करने के बारे में ही है या फिर ऑनलाइन कंपनियों को बैन करने के बारे में ही है, वो तो समझ में आएगा जब हम बिल पढ़ेंगे। अब इसमें आपकी क्या राय है वो आप बताइए, आप कमेंट करके बताइए कि ऑनलाइन जो एग्जामिनेशन है वो बंद होने चाहिए या उसने वैसे ही कंटिन्यू रहना चाहिए। उसके साथ साथ और कुछ अपडेट मिलेंगी तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूंगा। आगे की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।